हेलो और वेलकम टू रेडियन्ट अकाडमी मी अमोल चेपे आपला सर्वान सो स्वागत करतो रेडियन्ट अकाडमी चा नमी लेक्चर मदे आज अपन एक महत्वाचा मुद्यावर चर्चा करना रहे ज़सर टॉपिक तुम्हाला ही थे दिशत असेल कि आज अपनी तुम्हाल कई शब्द आठवत नहीं तो तुम्ही इस येचा सटी काय करूँँशकता ये रेक्चर मदे तुम्हाला बगाईला में लेक्चर थोड़ सा लांभू शकता कारण मी तुम्हाला याँ 5 स्टेप्स पूर्णा बगां ता पाच ही स्टेप्स तुम्हाला मी करूंद आख हय सब्सक्राइब करते हैं कि इंग्लिष चे वोक्याबलरी कशी इंग्लिष मध्या जाते हैं लेट आस स्टार्ट विद्धी क्लास टुडे सगयात पहला मुद्धा, रीड फ्रम एनी सोर्स ऑफ यॉर चॉईस, तुमचा आवडी चा कुठल्या ही सोर्स मध्न तुमीं इंग्लिष मध्याचा, मग ते पाचवी ते दावी चे इंग्लिष चे भुक्स ही असू शकता, एका तो नॉबेल ही असू शकता, कि वा इंटरने कुठल्या ही सोर्स मनन वाचा, ते वा मुले चास्ती कन्फ्यूज होता, कि सर एक्जेक्ली कुठला सोर्स गिव, तुम्हें तुम्हें एक सोपा सोर्स सांगतों, जो नहीमी साइटी तुम्चा सोबत असे, तुम्चा सग्यान कड़े स्मार्ट फोन्स है, आता है स्मार्ट आता है, कि गूगल क्रोम आपले कड़े सग्ड़ान कड़े असता, तो ते या क्रोम वर न्यूज.google.com टाकाया जा, मनजे गूगल न्यूज ओपन करा, सरवसोप, गूगल न्यूज वर तुम्हाला सग्ड़ा प्रकार चा न्यूज दिसता, यह चा तम्हें एका दी पोर्ड़ बदलवाचा, जननना मुवीज आउड़ा तस्तील, त्या मुवीज बदलवाचा, आता सब्धा पठान रिलीज जाला, तुम्हाला मुवीज मदे इंटरस्ट असेलता, पठान बदलवाचा, तुम्हाला आरारार बदलवाचा यह चा तो यू केन रीड एनीधि केल्ट फॉर यू तो अंडरस्टाइड, जो कठे नाया तुम्हा शेटी, मह काए कराये चा, किसरे स्टेप मदे, सर्च द मीनिंग ओफ दात वर इन एनीधिशनरी, कुठलै ही भी डिशनरी कि महां गूगल वर सरल सरल तैंचा अर्था शोधाय चा, चाओथिया स्टेप मद अपले आला त्या शब्दाच एक सेंटेंज बनवाय जाय ठीक है अणि 5 पार्ट मदे आपले आला या शेंटेंज सेंटेंज सेंटेंज बनवाय हे छाय है या सग्या बुष्टी में तुम्हा ला आतक करूंद दाखावनार ठीक है let us now move on to our first step पहली step काई होती अपली पहली step होती कि अपले आला Google Chrome open कराई जाए Google Chrome आ है तुम्चा सग्णे चा फोन मद है अस्तोच ठीक सग्णे पहले तुम्हाला हाविशा है कि read from any source of your choice तुम्हाला कुठले ही तुम्चा आवड़ता source मन्द रीड कराई जाए मी इथे रीड करने साथी Google News असा टाकतो Google News आणि Google News ला एंटर करतो माजा कड़े पहली साइट की Google News आ लिया है मी आता Google News वर क्लिक करी तुम्ही आता हे Google News ओपन जाले वर तुम्ही बगू शक्ता कि इथे बर्याक्षा News तुम्हाला दिस्तील या सग्रया News मधे तुम्हाला ही थे वेगवग्रया कैटेगरी सुद्दा दिस्तील कि टॉप स्टोरीज कोंड़े आहे लोकल कुठलया News आहे आना तैचान अंतर खाली तुम्ही आल तशे अंतर दुम्हाला वेगवग्र्यार टॉपिक्स दिस्तील ज़सो इन्डिया वर्ल्ड बिज्नेस एक्नोलजी एंटर्टीन्मेंट स्पोर्ट्स दिसता नहीं थे हबाब आ इन्डिया वर्ल्ड बिज्नेस दिस्ता है तुम्हाला इन्डिटादी एंटर्टेनमेंट स्पोर्ट्स अथा तुम्हाला एंटर्टेनमेंट रिलेटेड इखा दी बात में बाझा चांच तो यहाचत नावाचा अता आथी अशेटी और है अधी इनी केल रहूल चाल वाचा अक्राश्च तो तो फील नीूज ओपन करा जीपन आवडी ची नीूज आपन पाकिस्तान मदे रूपी स्लम्स्टू रेकॉर्ड लो क्राइसी सीट नेशन सीग्स बेल आउट ही बात मी वाचा वबा पकिस्तान के बारे में पड़ेंगे तो ही न्यूज में ओपन के लिए ठीक आता हा वाचाने साथी तुमचा कड़े ही इतकी न्यूज आहे तुम्हाला जेवा वाचा वस वाट्टर न तेवा इतकी न्यूज तुम्ही आरामात वाचू शकता मुलो बरेजदा विचारतात सर एका दिवशी खिती वाचाओ सो छोटी शी टिप आतात सांगों देतो पहली तुम्ही काय करा दर दोन तासाननी पक्तब 10-10 मिंटा साथी इंगलीश मदे वाचानेची पहले शुरुवात करा दर दोन तासाननी 10 मिंटा साथी किम्हा 10 मिंट नहीं जरी वाचल तरी एक न्यूज वाचानेची सवय लावा कि आपले आला दर दोन तासाननी एक अशी न्यूज वाचाईची है यानी दोन फाइदे होतील एक तो तुम्हें इंगलीश पंड सुधरेल और दुसरा तुम् कि पहले आंदा इथे अपले हैं हेडलाइन वर जाओ हेडलाइन है पाकिस्तान रुपी स्लम्स टू रेकॉल्ड लो क्राइसिस हिट नेशन सीक्स बेल आउट अता ही हेडलाइन मासली जे नवीन तयारी करणारे मुला है तैंचा साथी हेडलाइन माझे तीन चार सम्द अश अर्थम आइत नहीं अशा केस मदे आपले आला हेडलाइन मादे तीन शब्द मिलाले मापन परहात न करूँ शक्तों का यही बात मीत वाचून घ्याएची पन या तीन माँ शब्दान चा अर्थ आज आपन सम्दून गेणा परहात न करू ठीक है तो आज तिघान चामाग कैना रहें तैचा कड़ें बारक का इनी लक्षद्या है श्लम्पस मीनिघ मेस है कि खाली तुम्हाला सजेशन्स दिश दस्ति असंसरी आएक सजेशन AF स्लम्स मीनिंग इन मराठी, दुसरा है स्लम्स मीनिंग इन हिंदी, मग तेलगु तमील वगरे बरेच्च अप्छान है, तुमचा पैकी बरेच्च लोकानना, जेवा मीनिंग शोधायला संगेतला दाताना, ते मीनिंग शोत्तानना, स्लम्स मीनिंग इन मराठी केमा हिंदी अस चो तील तैचात अणि आपन जो अर्थव शोट्व आई यह चात काई फरक आए यह पंड में आता तुम्हाला सांधू बगार जेवा आपन स्लम्स मीनिंग नुष्ट श्लम्स मीनिंग योड़ा सर्च करून पहो तैभा आपने लखाय दिश्ट इथे शलम्स अर्था अला है तुम्हाला प्रोनसियेशन बरेजदा शब्दां चाहिपन पहा जो आवाज अल आ तो आए शलम्प या शब्दां चाप्रोनसियेशन दूसरा तुम्हाला इथे पहले अंदा सग्यात पहली इथे पार्ट ओ स्पीच लक्षा देता कि हा भर्ब है नंतर तुम्हाला इथे इंग्लिश मदे डीटेल मदे दिला इक याचा अर्थक आये अर्था दिला है to fall suddenly and by a large amount प्रॉब्लेम असा है कि सर आदिच तो इंग्लिश मदत नहीं महें यवडा मुठा अर्था कसा समदाचा तो याचा डीटेल डिस्क्रिप्शन खली हिंदी मदे पन दिला है आये दिला है अचानक भारी गिरावट आ जाना हाज याचा अर्था तो इसो मनाल कि सर है आमा मुठी मराठी के मा मुठी मों तो नहीं यत तो माला मी करूंद दाखो तो बगा जेवा अपन उखले ही वर्ड चा आपन उखल काय टकल हो तो फक्त ह्लम्स मीनिंग यह उड़ा स्टाक लो तब आता आपन काई करू slumps meaning in Hindi टाकून पहू उत्तर काई तो ते बहू ठीक है ना slumps meaning in Hindi गिर जाता है बगितला आता गिर जाता है मदे अचानक गिर जाता है क्या गिर जाता है detail मदे कही कड़त नहीं अणि बरेजदा मराठीत के वहां हिंदी मदे शोदलान अंतर आपले आला सब्दान चे एक्जाक्ट अर्था महीत पड़त नहीं प्रहतना करूंतों मराठीत यानी काई मंदला है इथे मंदला है घसर गुंडी आता असनो को वहला कि तुमी घसर गुंडीला लिटरली ती घसर गुंडी समझाल जी आपन लान पणी केड़ा जो कि वहां आपले आपले कड़े चाई लान मुल्ला ती घसर गुंडी वापरतात जेवा आपन ट्रांसलेशन शोदत अस्तों इन हिंदी कि मा इन मराठी वाला त्याच्यार अस्या चुका होनेचे चांसेश खुब अस्तात मनुन इन हिंदी इन मराठी असनो शोत्ता नुस्त स्लंप्स मीनिंग यह उडच्छोधा क्लियर तही विंडो आता बंद करतो अपले शब्दाचा डीठेल अर्था है पहला चांसलंप्स अचानक भारी गिरावट आ जाना आता दूसरी महत्वाची घुष्टा तुम्ही पहले दोन स्टेप्स केले तुम्ही एक तीन स्टेप्स जाले चाले पहले आपां क्याकेलों गूग नीउस वरन एक बातमी सिलिवक वाचइद्वा्ट. वाकण तुम्हाला पहले तो त्या शब्दाला पहले आंदा वापरा वापरा लगेल वापरा वापरा सेटी तो लेट उस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्यूस्य चेक्पिँग वेबसाइट on google उठलबण google वरेखा दी grammar checking वेबसाइट से तय चातना वर तम्हें याच्छा सेंटेंस का मीनिंग च्यक करूशत है grammar check करूशत है आणि word बरोबर वा पर लाई कि नहीं तेंपन च्यक करूशत है । hijy, करुं। भखाय चाहिए पहले टाइब कराए चेक ये क्विलबोट जरती बरवाटनला फ्री ग्रामर चेकर क्विलबोट यह जरा ठीक वाटल ता आपन यह चा वर जाऊंद पहुँँँँद आपन आलो आता इथे काय कि मला इथे एक सेंटेंस टाइप कराएचा एक सेंटेंस मी स्लम्स हा शब्दा वापरून लिहना रहे प्रहतन करील चुकी चाली इंगलिस्टे टीचर्स तो तो चुकी चाली ल सब्सक्रावाची साइट है ना एक काय अपले ला सजेशोंस देते ते अपन चेक करूंद ठीक है तो लेट आइल राइट सम्थिंग हीर इकोनामी स्लम्स फॉर रिसेशन असा मी इथे टाइप के लग आता इथे काय मन्टवाएप पाहा यू आर गुट्ट्टू को ग्राम अपन तो ठीक मन्टवाएप पण तेनी एक सेंटेंस ला सजेशन दिला एक काही तरी प्रोब्लेम ता आहे सेंटेंस मदे तो एक्जाटली काय अते बहुगा पन इथे अनि सजेश केल कि दे इकोनोमी इस हेडिंग फॉर रिसेशन तुम्ही असा मनू शकता मेक इट फ्लुएंट कि महां रिराइट सेंटेंस हाजू फ्लुएंट नाही अमने असा वाक्य कोणी वापरत नही ग्रामेटिकली ठीक वाटू शकता पन कोणी वापरत नही मग कसा वापरायला पाएजे मनुन आपन इथे यांचा सजेशन मा अपन पहुग पन इथे काय ठायला थैग मत इथे परला संब कोणी थे यहा णांजया वापरत नहीं है अपन पुं選ेंद राकाय ओ इथे कालन स्लम पहूँग इलाना स्लम स्लम सजवापरds आपर और रिसेशन पुन्हा करों तो इशेशन, काया मंठला इस इसाफ भाल सेंट रिसेशन है है अमें सेंटेन्स सजेशन कहा इने है अपने ग्रामर सेंट पूर अफ़ो कहा पहले तो मंठुला यथ इशेशन दो करेक्ट करूं दिला एक चींज ठीक है महत्वाचा चेंज है पाँ माजा हे लक्साद लीता ना आला ने करन जवा मोठा बोर्ड असतो तो तो इछे तुम्हाला दिशा दसेल कि यानी मला कही सजेशन दिले एक इकोनामी चा इथे स्पेलिंग चुक लेला है दुसरी गोष्ट तैनी मला खूब महत्वाची गोष्ट संगीत लिया है कि स्लम्स येचा सोबद फ़ार चालत नहीं फ़ार चाय वजी काई भाप राएला पाईजे इन्टू आप राएला पाईजे असा गरत काई होता कि कुठ कुठले सब्दान सुबद कुठले प्रिपोजीशन्स लागतार हे बन आप लेला समझन सुरुवता तो लेट उस नौ लेट उस नौ ट्राएंड मेग दीस चेंजेस इथे क्लिक केला कि हा मला एकोनामी चा स्पेलिंग चेक करूंदीला दूसरा इथे क्लिक केला यानी मला चायी वाजिं इन्टू करूंदीला की एक्स्टा स्पेस है मने ती पंठीक करूंदीहु अनि ठीक इस नौ भफ। चाल प्रिपोजी सो बच न याटला पैजिक मांजे मीजे फॉर वापरल होता कि मां भलतास काई तरी दूसरे वापर हो शकता असाजर वापरला माजे प्रिपोजीशन सा वापर ही ठीक होन जाई लिया सगयान सुबर तो तुम्ही क्विलबॉट ना वाजी ही साइट वापर हो शकता अणि जा स्टेप्स आता परनता अवरते टॉपिक्स वाचायला घ्या आवरते टॉपिक्स जे इजई जातात सेकंड एक लए तुम्हाला वाचाय issi थोड़ी सभाज यली की मघ काय करांच कि मघ वेराइटी बाढ़वाय ची टोपिक्स ची कि आज श्पोल्टस वर वाचले बात मया कि वाँ सकाड़ी स्पोल्टस सी बात में वाचली दुपारी एंटरटेन्मेंट बदलवाचली संध्याकाडी पॉलिटिक्स बदलवाचली रातरी एखादी बात मी science and technology बदलवाची यानी काय होता सेक्टर स्पेसिफिक वोक्याबलरी वाड़त जाते दूसरा ट्रांसलेशन्स ला कधी पन मीनिंग शी कन्फ्यूज करू नका याचा मी तुम्हाला उधारण दिला कि जेवा आपन स्लम्स चा ट्रांसलेशन केला तेहा घसरगुंडि आल होता आणि जेवा आपन्टेचा अर्था शोदला तेहा डिटेल मदे आपलेला अर्था संखनेत अला होता ट्रांसलेशन नका करू, मिनिंग्स हो दा, ट्रांसलेशन मदे अपल्याला, दुसर्या भासे तला, मझे मराठी तला कि महां हिंदी तला, फक्त परियाय वाची शब्द दिला दातो, अर्था नहीं कड़त्य चावर्ना, ठीक है, तीसरा, पार्ट और स्पीच समझुंग्या, जेवा आपन वाक्य बनोतो, मंझे जसा आपन सलम्स चा केस मदे, पहली गोष्ट पहली, कि तो वहर्ब होता, राइट, तो हे समझुंग्या आवज सकाए, अनि चवथा, बरेजदा ग्रामर चेक नी, ग्रामर चेक पूरुन वेले सच करेक्ट तुम्हाला सजेशन देती ल दसनाईया, तो अधून मधून एखादया विक्ति, जाला थोड़ा फार आपला विक्षा जासती समझत, अशा विक्ति कट्च, गाइडन्स गया, और शेवट ची एक टिप माजा साइड नी आड करतो, महत्वा चकाए है, कि जेवा तुम्ही रोज अशे 3-3-3-3-3 सब्द दर दोन तासाला कडाल, तेवा नकी चशे होनार और एक आज काड़लेले शब्द, उध्या तुम्हाले लक्षा तरहाणार नहीं, तुम्हा सग्रेच लक्षा dopamine रहनार नहीं। साथ दिवसाननी तो एक ही शब्द लक्षात रहनार नहीं। कही प्रब्लेम नहीं। सालत असे लसा चालू द्या। जेभा ते शब्द तुम्हाला रिपीट ये न सुरू होतील न। तुम्हाला अपवाप अर्थ कड़त जातील देचे। वाचतान न। तु पाथ स्टेप्स रोज फक्त फॉलो करत रहेचा। इतक्या डीटेल मदे बहुतेकज कड़ाची तुम्ही शब्दान चे अर्थ कशे काड़ाईचे वाक्या कशे बनवाईचे आणी वोक्याबलरी कशी इंपुरू तुम्हाला अउडला सेल। अजू नहीं का ये इंग्ली अजू झाला अजू झाला सेल।